आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के model set 3 को पढ़ने वाले हैं और यहाँ पर हम लोग भूगोल के Complete Solution को देखेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14 क्या है कि नवीकरण योग्य संसाधन नहीं है। यानी देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है और चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन वाला हमारा नवीकरण योग्य संसाधन नहीं है। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपने अभी तक एक सुंदर सा कमेंट नहीं किया है तो एक सुंदर सा कमेंट कर दीजिए। देखिए आप लोग विश्वास नहीं कीजिएगा, अभी रात का साढ़े बारह बज रहा है और इस टाइम में वीडियो को बना रहा हूँ, ठीक है। और ये वीडियो आपका कल पब्लिश्ड होगा दस बजे, सुबह दस बजे इस वीडियो को मैं पब्लिश करने वाला हूँ। सात बजे मैंने एक वीडियो पब्लिश कर दिया है इतिहास का, अगर आपने नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को देख लीजिए। आज मतलब आज तो मैं वीडियो बना रहा हूँ, कल ये सब वीडियो को अपलोड करूंगा, क्लियर है। और जो वीडियो अपलोड करूंगा ना, एक दिन में आपको Social Science का Complete Solution मिल जाएगा। इसलिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लें और आपका, आपके कॉन्टैक्ट में जो भी आपका दोस्त होगा, रिश्तेदार होगा, भाई बहन जो भी होगा ना, उससे भी बताइए। देखिए इस तरह का चैनल आपको यूट्यूब में देखने को नहीं मिलेगा जो Complete Solution करवाए, ठीक है। देखिए आपको चैनल तो मिलेगा हजारों, लेकिन वो आपको इस तरह का Complete Solution नहीं देगा। जैसे कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सॉल्यूशन दे दिया बस और कुछ नहीं देता, लेकिन यहाँ पर आपको एक Complete Solution मिलेगा, एकदम कंप्लीट सिंपल लैंग्वेज में। तो चलिए उतना टाइम बर्बाद नहीं करेंगे, सीधे हम लोग क्वेश्चंस के ऊपर आते हैं और बात करते हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 14 को डिस्कस करते हैं। क्या है कि नवीकरण योग्य संसाधन नहीं है। तो देखिए जो सौर ऊर्जा है ये तो नवीकरण योग्य संसाधन है, जल भी नवीकरण है, पवन ऊर्जा भी नवीकरण है, तो कौन नहीं है? जीवाश्म ईंधन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Question number 15 क्या है कि भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई, ठीक है। तो जो प्रोजेक्ट टाइगर है, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी, आप इस बात को याद रखिएगा 1973 को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर 16 देखिए कि झारखंड में स्थित कोडरमा निम्नलिखित में किस खनिज का अग्रणी उत्पादक है। ये क्वेश्चन शायद आपका model set 2 में भी दिया हुआ था, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अभ्रक। बहुत सारे बच्चे एक चीज सोचे होंगे कि सर आपने तो बोला कि साढ़े बारह बजे वीडियो बना रहे हैं, तो आपने कल वाली यूज की क्या? देखिए एक्चुअल में मतलब मैंने यूज कर दिया, इससे आपको लेना देना नहीं है, आपको जिससे लेना देना है आप लोग उस पर ध्यान दीजिए। आप यहाँ पर समझिए कि मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ, आपको उतना टाइम टेबल पे नहीं ध्यान देना है कि साढ़े बारह बज गया तो कल कैसे आपने बोल दिया, आपको आज बोलना चाहिए था। अब आपको उस पर उतना ध्यान नहीं देना है, आपको जिसमें जितना फोकस करना है उस चीज़ पे, नहीं तो इस पर भी बच्चे कॉमेंट करनी स्टार्ट कर देंगे कि सर आपने ऐसा क्यों बोला। तो आपको इस तरह का कॉमेंट नहीं करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इस हिसाब से आप कमेंट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है कि भारत का पहला सूती वस्त्र, यहाँ पर खाली स्थान है, में मुंबई में लगाया गया। कब लगाया गया? तो आप याद रखिएगा अठारह सौ चौवन को। अठारह को लगाया गया था। लेकिन यहाँ पर जो ये अठारह सौ छप्पन है तो अठारह सौ छप्पन को भी एक चीज हुआ था। क्या हुआ था? यहाँ से उत्पादन स्टार्ट हुआ था। उत्पादन कब स्टार्ट हुआ था? तो अठारह सौ छप्पन से। और मतलब ये जो कारखाना है कब लगाया गया था? तो अठारह सौ चौवन को। बस इस चीज को आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर ये जो इसका जो सही आंसर होगा क्या होगा? अठारह सौ चौवन। यहाँ पर आप क्या भरेंगे? अठारह सौ चौवन। क्लियर है, समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे के क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह हमारे पास क्या है कि लौह खनिज क्या है, उदाहरण देकर बताइए, ठीक है, या फिर बताए हैं, ठीक है। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है, कभी कभार क्या आपको लौह खनिज भी पूछेगा और अलोह खनिज भी पूछेगा। तो चलिए हम लोग दोनों को देख लेते हैं थोड़ा सा। लौह खनिज, लौह खनिज मतलब क्या होगा कि लौह खनिजों में कठोरता पाई जाती है। जो लौह खनिज होगा इसमें कठोरता पाया जाएगा, मतलब ये थोड़ा कठोर होते हैं। अलोह खनिजों में कठोरता नहीं पाई जाती है। लौह खनिज प्रायः भूरे रंग के होते हैं, ये जो होते हैं ये भूरे कलर के होते हैं। अलोह खनिज में कई रंगों के होते हैं। जो अलोह खनिज है ना ये बहुत सारे रंगों के होते हैं। अब लोह खनिज का जैसे एग्जांपल हो गया लोहा, मैग्नीज, बॉक्साइट आदि लोह खनिज के उदाहरण है। और जो जस्ता, सीसा, सोना, अभ्रक आदि अलोह खनिज के उदाहरण है। बात समझ में आया? देखिए आपको यहाँ पर सिंपल सा लोह खनिज पूछा तो बस आप केवल और केवल इसके आंसर को बताएंगे, बस आपको और केवल लोह खनिज बताना है। लेकिन मैंने आपके नॉलेज के लिए यहाँ पर बता दिया लो और अलोह दोनों बता दिया। क्लियर है? आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है देखिए, वन और वन्य जीवन का संरक्षण क्यों आवश्यक है। देखिए वन और वन्य जीवन का संरक्षण हम निम्नलिखित कारणों से करते हैं। क्यों करते हैं? देखिए पहला कि हमें वन एवं वन्य जीवन का संरक्षण इसलिए करना चाहिए क्योंकि वन देश की बहुमूल्य संपदा है। देखिए जो वन है ना देश का एकदम बहुत ही कॉस्टली, बहुत ही बहुमूल्य संपदा है। वन और वन्य जीवन हमारे पर्यावरण के संतुलन को बनाए रखता है। जो हमारा पर्यावरण है इसको बैलेंस्ड कौन करता है, इसका इसको कौन संतुलित रखता है, तो वन और वन्य जीवन ही। मान के चलिए अगर आपका वन नहीं रहेगा तो आपका समय पर वर्षा नहीं होगा, समय पर वर्षा नहीं होगा तो अनाज नहीं होगा, अनाज नहीं होगा तो भुखमरी होगा, अब भुखमरी होगा तो समझ रहे हैं क्या होगा, ठीक है। इस प्रकार से है। यह भूमि के कटाव को रोकती है, जो भूमि का जो कटाव हो जाता है इसको भी रोकता है। वन वन्य जीवन के संरक्षण के लिए उन्हें आश्रय प्रदान करती है। जो वन है ना वो वन्य जीवन के संरक्षण के लिए क्या करता है, उसे आश्रय प्रदान करता है। मृदा अपरदन एवं बाढ़ पर नियंत्रण करने के लिए ये जो वन और वन्य संरक्षण को हम लोग मतलब इनका संरक्षण करना क्यों आवश्यक है, ताकि मृदा अपरदन ना हो, बाढ़ पर कंट्रोल हो, ठीक है। आगे देखें, इमारती तथा जलाने वाली लकड़ी प्राप्त करने के लिए, अगर हम वन का संरक्षण नहीं करेंगे तो ना तो हमें इमारत के लिए लकड़ी मिलेगा और ना ही जलाने के लिए लकड़ी मिलेगा। फल, मेवे, सब्जियां तथा औषधियां प्राप्त करने के लिए अगर हम लोग वन का संरक्षण नहीं करेंगे ना तो हमें फल मिलेगा, ना मेवे मिलेगा, ना तो सब्जियां मिलेगा, ना ही औषधियां मिलेगी, ना दवाई मिलेगी। क्लियर है? तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको बताया। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो में लाइक कर दें। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर बीस।
प्राचीन भारत में जल संग्रहण के लिए अपनाए जाने वाले तरीकों का वर्णन कीजिए। देखिए सिंपल सा जो आपने राजस्थान वाला पढ़ा था ना, बस सिंपल वही चीज़ को यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दीजिए, कहानी खत्म, कुछ आपको उतना नहीं माइंड दौड़ाना है, ठीक है। देखिए क्या मैंने लिखा है कि प्राचीन भारत में जल संग्रहण के लिए अपनाए जाने वाले निम्नलिखित तरीके हैं। तो प्राचीन समय में राजस्थान के अर्धशुष्क क्षेत्रों में निम्न प्रकार से वर्षा जल संग्रहण किया जाता है। राजस्थान में जिस प्रकार से किया जाता है बस आपको वही चीज़ लिख देना है, एक ही डेफिनेशन, राजस्थान का भी काम यहाँ पर भी काम, आप हजार डेफिनेशन का याद करेंगे, एक ही डेफिनेशन में सबको कीजिए ना। क्या है देखिए, राजस्थान भारत का एक बहुत बड़ा मरुस्थल है, ये मरुस्थल है, ठीक है, जहाँ पर रेत ही रेत मिलेगा आपको, जहाँ पर हमेशा पानी की कमी होती है क्योंकि वहाँ बहुत ही कम मात्रा में वर्षा होती है। देखिए जो राजस्थान है ना, यहाँ पर बहुत ही अधिक मात्रा, मतलब ये क्या, यहाँ पर बहुत ही अधिक मात्रा में एकदम हमेशा सूखा एकदम ही रहता है, मतलब यहाँ पर आपको पानी नहीं मिलेगा, पानी एकदम ना के बराबर मिलता है। क्यों? तो यहाँ पर पानी हो मतलब बहुत ही कम मात्रा में होता ही है। वहाँ के लोग इस पानी की कमी को दूर करने के लिए तालाबों, झीलों इत्यादि का निर्माण किया, फिर भी पानी की समस्या पूरी तरह से दूर नहीं हुई। फिर राजस्थान के लोगों ने वर्षा जल संग्रहण करना प्रारंभ कर दिया। और ये जो वर्षा जल संग्रहण करेगा ना, यह मतलब प्राचीन, मतलब जो मॉडर्न टाइप से इसको करने वाला है। किस तरह से करेगा तो देखिए, तो राजस्थान राजस्थान के अर्धशुष्क क्षेत्रों में रहने वाले लोग घर के छत को क्या बनाते हैं, ढलुआ बनाते हैं, ठीक है। वहाँ के लोग वर्षा के जल को संग्रहण करने के लिए घर में अथवा आंगन में एक बहुत बड़ा भूमिगत टंकी बनाते हैं। देखिए पहला जो घर का जो छत बनाएगा उसको ढलुआ टाइप का बनाएगा और एक टंकी बनाएगा, या तो घर में बनाएगा या फिर आंगन में बनाएगा, और जमीन के अंदर बनाता है ताकि जगह कम मतलब खाए। घर के छत से एक पाइप टंकी तक जुड़ा हुआ होता है, एक पाइप छत के छत से लेकर टंकी तक जोड़ देता है। वर्षा का पहला पानी उन लोग छत, टंकी, पाइप इत्यादि धोने में लगा देता है और वर्षा का पहला पानी का संग्रहण नहीं करता है। मतलब जो वर्षा का जो पहला पानी होता है ना, उन लोग छत को, टंकी को, पाइप को धोने में लगा देता है और उन लोग उसको स्टोर नहीं करता, उसको संग्रहित नहीं करता है। टंकी में एक मशीन लगा हुआ होता है जो पानी को फिल्टर करता है। टंकी में एक मशीन भी लगा हुआ होता है और वो मशीन क्या करता है, इस पानी को फिल्टर करता है। राजस्थान के लोग इस पानी का उपयोग बहुत दिनों तक कर पाते हैं। इस तरह राजस्थान के लोग वर्षा जल संग्रहण करते हैं। क्लियर है, समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन हमारा क्या है कि सीमांत सड़कों का महत्व बताएं। सीमांत सड़कों का क्या महत्व है? तो देखिए, सीमांत सड़कों के निम्नलिखित महत्व है। क्या है? तो सीमांत सड़कें देश के सीमावर्ती इलाकों में परिवहन का सबसे महत्वपूर्ण साधन है। जो सीमावर्ती इलाका होता है ना, वहां पर आने जाने के लिए सबसे बेस्ट साधन क्या है, सीमांत सड़कें हैं। सीमांत सड़कों का निर्माण सीमावर्ती क्षेत्रों में किया गया है और इनका जो निर्माण है कहाँ किया गया है, तो सीमावर्ती क्षेत्रों में। ये सड़कें सैनिकों का तथा सीमावर्ती क्षेत्रों में निवास करने वाले लोगों के लिए महत्वपूर्ण रूप से उपयोगी है। क्लियर है।
सीमावर्ती क्षेत्र के निवासियों के कृषि, व्यापार और देश के अन्य क्षेत्रों से उनके जुड़ाव में सीमांत सड़कें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। क्लियर है? दुर्गम क्षेत्रों पर पहुंचने के लिए यह सड़कें महत्वपूर्ण है। मतलब जो दुर्गम क्षेत्र है, मतलब जहां आप गाड़ी घोड़ा बहुत ही कम आती मतलब आती जाती है, तो वहां भी पहुंचने के लिए सबसे बेस्ट है। ये सड़कें आर्थिक विकास में भी महत्वपूर्ण है। ये जो सड़कें हैं ये मतलब आपको मतलब यहाँ से मतलब आप इनकम का भी यहाँ से आपका सोर्स बन सकता है। कोई दिक्कत नहीं है, समझ पा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 21 है। देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन देखिए यहाँ पर इसको 5 नंबर में लिख दिया है। मैं एक चीज़ सोच ही रहा था कि ये जो मॉडल सेट 3 आया है ना, इसका कोई लूर ढंग ही नहीं है, इसका लूर ढंग नहीं है। लूर ढंग क्यों नहीं है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जैसे अब अगर आप गणित के अगर आप गणित के देखेंगे ना, गणित के इस मॉडल सेट को, तो जैसे कि आपसे कहा गया था कि आपको सिक्स पॉइंट वन पर में दिया जाएगा और सिक्स पॉइंट आठ पर में दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर एक अलग ही पर में दे दिया गया है। मतलब शायद 6.6 या फिर 6.7 ऐसे ही कुछ होगा, मतलब मैंने तो उतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन मुझे एक लड़का फ़ोन करके बताया कि सर इस तरह से मतलब यहाँ पर कुछ कर दिया गया है, और मैंने थोड़ा सा देखा, मैंने उतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन ये बच्चा सही बोला था हमको, जो मुझे कॉल किया था एकदम सही बात बोला था। ना तो 6.1 पर में था, ना तो 6.8 था, वो शायद 6.6 था या फिर 6.7 था, ऐसे कुछ था, ठीक है। तो बताइए इस तरह का कैसे हो रहा है, यहाँ पर कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है बाबू कहानी। जब सिलेबस से हटा दिया गया है तो देने का क्या जरूरत है। और ये जो खादर बांगर, ये 5 नंबर का क्वेश्चन एक्चुअल में है ही नहीं, ये क्वेश्चन 5 नंबर का ये नहीं, क्वेश्चन 1 नंबर का या फिर 2 नंबर का है, लेकिन यहाँ पर पूछ दिया है। मुझे तो बताने का भी मन नहीं था इस क्वेश्चन को, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि आप लोग क्यों उतना गूगल में परेशान होंगे खोज खोज के, ठीक है। ये क्वेश्चन मुझे बताने का शौक भी नहीं था, लेकिन फिलहाल फिर मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन इसके बाद और एक क्वेश्चन होगा जो आपका दिमाग खाएगा। चलिए पहले इस क्वेश्चन को तो हटा लेते हैं, फिर उस उसमें दिमाग दौड़ाएंगे। क्वेश्चन क्या है कि खादर और बांगर मिट्टी में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन मैं तो इंपॉर्टेंट नहीं बोलूंगा, ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा आपको, माने कीजिए नहीं माने मत कीजिए, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है कि पुराने जलोढ़ को बांगर कहा जाता है, ये तो आप जानते हैं। बांगर भूमि के उस उच्च भाग को कहा जाता है जहां, ठीक है, बांगर किसको बोलते हैं, भूमि के उस उच्च भाग को कहा जाता है जहां बाढ़ का पानी नहीं पहुंच पाता है। क्लियर है। इसमें चूना कंकड़ पाए जाते हैं। यह पुराने जलोढ़ होने के कारण नवीन जलोढ़ की तुलना में कम उपजाऊ होते हैं। बांगर मिट्टी के समतल तथा अधिक कंकड़ वाले क्षेत्र को भूड़ कहा जाता है। क्लियर है। बहुत ही सिंपल सिंपल पॉइंट मैंने लिखा हुआ है, आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ें तो पंजाब, पंजाब के मैदान में इसे धाया कहा जाता है, और पंजाब के मैदान में इसे हम लोग क्या बोलते हैं, धाया बोलते हैं। यह उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग और उत्तराखंड के भागों में पाए जाते हैं। और नए जलोढ़ को हम लोग क्या बोलते हैं, खादर कहा जाता है, ठीक है। तो खादर भूमि के निचले मैदानी भाग जहां हर साल बाढ़ का पानी नई जलोढ़ मृदा बिछा देती है, जिसके कारण अधिक उपजाऊ होती है और पंजाब के मैदान में इसे बेट कहा जाता है। देखिए यहाँ पर आपको जो अंतर आप लिखेंगे ना, आप अंतर को किस प्रकार से लिखेंगे, यहाँ पर आपको एक, एक यहाँ पर एक डंडी खींचना है, ठीक है, एक जगह पे आपको लिखना है बांगर, ठीक है, जिससे हम लोग अंतर लिखते हैं, और एक जगह पर लिखना है खादर। क्लियर है। यहाँ पर फिर से आपको इस प्रकार से दे देना है। आप यहाँ पर बांगर का आप जितना पॉइंट लिख सकते हैं लिख दीजिए इधर, और इधर आप खादर का जितना पॉइंट आप लिख सकते हैं लिख दीजिए इधर। इस प्रकार से आप यहाँ पर अंतर को बताएंगे। तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, उतना अच्छा भी नहीं है, माने कीजिए नहीं माने मत कीजिए, मैं तो इस क्वेश्चन को सजेस्ट नहीं करूंगा। आगे बढ़ें, ये क्वेश्चन बाघ परियोजना के विषय में संक्षेप में वर्णन कीजिए। इस क्वेश्चन को पांच नंबर में रखा है। और ये जो क्वेश्चन है कौन से चैप्टर का है, वन वाला चैप्टर में, ठीक है, जो वन एवं वन्य जीव संसाधन इस तरह का कुछ एक चैप्टर नहीं है, वन एवं वन्य जीव इस प्रकार से कुछ है, तो इस चैप्टर से है। और देखिए अगर आप नए सिलेबस को देखेंगे ना तो इस चैप्टर से मात्र हमारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आने वाले हैं। इस क्वेश्चन से, इस चैप्टर से हमारा सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए पांच नंबर वाले क्वेश्चंस में भी इस चैप्टर से ही क्वेश्चन लिया गया है, जो कि मतलब मुझे ठीक नहीं लगा। यहाँ पर ये जो मॉडल सेट थ्री आया है ना, यहाँ पर इन दो क्वेश्चन को मुझे तो एकदम खराब लगा। तो आप ये दो क्वेश्चन को मेरे हिसाब से तो मत कीजिए, क्योंकि ये आने वाले नहीं है। आपको मतलब पूरा सर पटक दीजिए, ये क्वेश्चन नहीं आएगा ज़िंदगी में, ठीक है। तो मैं इनको इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पर इसका उत्तर भी तो बताने वाला हूँ नहीं। आपको अगर उत्तर चाहिए तो आप कहीं से भी जुगाड़ कर लीजिए, किताब पढ़ लीजिए, कोई गेस पेपर पढ़ लीजिए, कहीं आप कोई मीनिंग गाइड पढ़ लीजिए, या फिर गूगल का हेल्प ले लीजिए, लेकिन यहाँ पर मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ। क्लियर है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ये तो हमारा मानचित्र का है और मानचित्र के क्वेश्चंस को भी अभी हम लोग नहीं बनाने वाले हैं। मानचित्र को कभी हम लोग सीखेंगे जब मैं इसको ट्रिकी कॉन्सेप्ट्स बताऊंगा। यहाँ पर आपको बताना कि लाल और पीली मिट्टी कहाँ पाई जाती है और कोयला खाने कहाँ पर है, ये सब क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगा किस तरह से सब क्वेश्चंस बनाने हैं आपको। ये जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, इस क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन आपका मानचित्र का है, इसलिए इस क्वेश्चन को भी अभी मैं डिस्कस नहीं करूंगा। एक्चुअल में यहाँ पर ये जो कौन नंबर दिया गया है और यहाँ पर ये जो ख नंबर दिया गया है, इन दोनों का आपको नाम लिखना है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। क्लियर है, लेकिन अभी मैं बताने वाला हूँ नहीं, ठीक है। मानचित्र वाला जो भी क्वेश्चन रहेगा मानचित्र वाले में देखेंगे, जब मानचित्र का हमारा लेक्चर आएगा वहीं पर डिस्कस करेंगे। अब देखिए, अब हमारा जो अगला लेक्चर आने वाला है, यहाँ पर हम लोग नागरिक शास्त्र के कंप्लीट सॉल्यूशन को देखेंगे। और मान के चलिए जैसे कि सात बजे मैंने इतिहास को अपलोड कर दिया, ठीक है, दस बजे मैंने भूगोल को अपलोड कर दिया, ठीक है, और करीबन मान के चलिए तीन घंटा का आप यहाँ पर मतलब गैप ले लीजिए, दस के बाद ग्यारह बारह एक, मतलब ये करीब करीब एक बजे आपका अपलोड हो जाएगा, ठीक है। एक बजे आपका मैं कोशिश करूंगा कि आपको मैं नागरिक शास्त्र का कंप्लीट सॉल्यूशन दे दूं, ठीक है। और आपको मैं चार बजे, चार बजे के टाइम मैं कोशिश करूंगा कि चार बजे के टाइम मैं आपको अर्थशास्त्र का कंप्लीट सॉल्यूशन जैसे दे पाऊँ। अर्थशास्त्र का कंप्लीट सॉल्यूशन मैं कोशिश करूंगा चार बजे तक आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। और फिर, और फिर जब सात बजे शाम को जो होगा ना, सात बजे शाम को, सात बजे शाम को मैं कोशिश करूंगा कि साइंस, साइंस का जो मतलब कोशिश करूंगा जितना पॉसिबल हो सके, मतलब साइंस का मतलब जैसे क्वेश्चन नंबर समझिए कि मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री, फिजिक्स और केमिस्ट्री, मतलब कोशिश करूंगा कि फिजिक्स और केमिस्ट्री का मैं कंप्लीट सॉल्यूशन दे दूंगा।
मैं कोशिश करूंगा, मैं कंफर्म नहीं बोल रहा हूं, मैं कोशिश करूंगा, पूरा एकदम दिल से एकदम कोशिश करूंगा, मेरा जितना मैं कर सकता हूं, मेरा जितना कैपेसिटी है, जितना क्षमता है, उस हिसाब से मैं कोशिश करूंगा और आप लोगों को मतलब वीडियो प्रोवाइड कराने का, ठीक है। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू।